हाय फ्रेंड्स, आज हम शुरू कर रहे हैं अनिल मोहन जी का उपन्यास रफ्तार का part one. Please like, share, subscribe my channel.
दस दिनों से हम जिस वक्त का इंतज़ार कर रहे थे, वो वक्त आ गया है। कहने के साथ ही देवराज चौहान ने जगमोहन, सोहनलाल और भटनागर पर निगाह मारी। जो हमें खबर मिली थी, वो ठीक निकली। Ketli and Ketli jewellers limited के शोरूम में फ्रांस में नीलामी के खरीदे गए डायमंड्स दो घंटे पहले ही पहुँचे हैं, जिनकी कीमत साढ़े चार अरब रुपए है। कहने के पश्चात देवराज चौहान रुका और सिगरेट सुलगाई। जगमोहन ने बेचैनी से पहलू बदला और भटनागर, पैंतालीस वर्षीय भटनागर उन खतरनाक तेज तर्रार लोगों में से था जो सारा जीवन अपराध करते रहे, परंतु पुलिस के हाथों से बचे ही रहे। भटनागर ने हर तरह के अपराध किए थे, जिनमें कई डकैतियाँ भी थी। अपने हर काम में वो मास्टर माना जाता था, अचूक निशानेबाज था, दिलेर था, मुसीबत के वक्त भी होश कायम रखता था। कुछ महीने पहले इत्तेफाक से देवराज चौहान की भटनागर से मुलाकात हो गई थी और भटनागर ने देवराज चौहान के साथ काम करने की तीव्र इच्छा जाहिर की थी। भटनागर के बार बार कहने पर देवराज चौहान ने उससे वायदा किया था कि किसी काम में वो फिट बैठा तो उसे बुलाएगा और अब देवराज चौहान के ज़रूरत के मुताबिक भटनागर को बुला लिया था। सोहनलाल सोच भरे ढंग से गोली वाली सिगरेट के कश ले रहा था। देवराज चौहान ने पुनः कहना शुरू किया, इस खबर के मिलने के पश्चात हमने पिछले आठ दिनों से Ketli and Ketli limited jeweller के शोरूम की बिल्डिंग को बारीकी से चेक किया है और शोरूम के भीतर के इंसानों की जानकारी हासिल करके इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि साढ़े चार अरब के हीरो को पाया जा सकता है। अपनी पूरी योजना तो तुमने हमें अभी बताई नहीं, जगमोहन कह उठा। अब बताऊंगा, मुझे हीरो के आने का इंतज़ार था। मन में ये बात भी थी कि कहीं खबर झूठी या गलत न हो और हमारी पहले से कर रखी तैयारी बेकार न जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, सब ठीक रहा। देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा, शोरूम के साढ़े चार अरब के उन हीरो को वहीं रखा गया है जहां के बारे में हमारे पास पहले से ही खबर थी, या फिर उनके रखने की जगह बदली गई है। ये बात पक्के तौर पर जानकर ही अपनी योजना बनाऊंगा कि कैसे हमने शोरूम में डकैती करके साढ़े चार अरब के हीरो को हासिल करना है। ये बात किससे मालूम करोगे? भटनागर ने पूछा। उसी से। देवराज चौहान ने भटनागर को देखा, जिसने शोरूम के बारे में और सुरक्षा के इंतजामों के बारे में जानकारी पाई थी। वो जानकारी देने की पूरी कीमत वसूल रहा है। भटनागर सिर हिलाकर रह गया। तुम्हारा क्या ख्याल है, हम साढ़े चार अरब रुपए के वो हीरे हासिल कर लेंगे? जगमोहन ने पूछा। उसके चेहरे पर उभरी व्याकुलता स्पष्ट नजर आ रही थी। देवराज चौहान के गंभीर चेहरे पर मुस्कान उभरी। हर काम इसी आशा के साथ किया जाता है कि वो पूरा होगा। काम का नतीजा तो बाद में सामने आता है कि सफलता हाथ लगी या असफलता, देवराज चौहान ने कहा। जगमोहन ने कुछ नहीं कहा। भटनागर के चेहरे पर मुस्कान उभरी और गायब हो गई। साढ़े चार अरब के हीरो का केटली एंड केटली ज्वेलर्स ने बीमा करा रखा है? सोहनलाल ने पूछा। हाँ, नीलामी में उन हीरो को खरीदने के पश्चात केटली फर्म ने फौरन उन हीरो का बीमा कराया था। ये खबर तो पहले ही हमारे पास आ चुकी है। ऐसे में केटली एंड केटली को हीरो के हाथ से निकल जाने से कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। केटली एंड केटली ज्वेलर्स के नुकसान की भरपाई बीमा कंपनी करेगी। सोहनलाल होंठ सिकोड़ कर रह गया। इस समय चारों भटनागर के फ्लैट पर मौजूद थे। देवराज चौहान ने कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह मारी, फिर उठता हुआ बोला, शोरूम में साढ़े चार अरब के हीरो को कहाँ रखा गया है, इस बात की पक्की खबर लेकर कुछ घंटे में लौटता हूँ। उसके बाद साढ़े चार अरब के हीरे के पाने की सारी योजना बनाऊंगा। मैं साथ चलूं? कहते हुए भटनागर ने उठने की कोशिश की। नहीं। Ketli and Ketli jewellers limited के शोरूम से शाम को आठ बजे पचास वर्षीय व्यक्ति निकला और पैदल ही आगे बढ़ गया। सादी सी कमीज पैंट उसके बदन पर मौजूद थी।
शेव कर रखी थी। वो चमनलाल गुप्ता था। केटली एंड केटली ज्वेलर्स में पिछले बीस बरस से अकाउंटेंट लिखने का काम कर रहा था। तनख्वाह बुरी नहीं थी, परंतु परिवार बड़ा होने के कारण उन पैसों से खींच खींच कर महीना ही निकाल पाता था। यही वजह थी जमा पूंजी के नाम पर पास में कुछ था नहीं और तीन लड़कियां एक के बाद एक जवान हुई घर में मौजूद थी। एक अट्ठाईस बरस की, दूसरी छब्बीस और तीसरी चौबीस की। बाकी के तीन बच्चे अभी छोटे थे और पढ़ रहे थे। चमनलाल गुप्ता केटली एंड केटली से आधा किलोमीटर दूर बस स्टॉप पर पहुंचने ही वाला था कि फुटपाथ के पास उसके करीब एक कार आकर रुकी। वो ठिठका, पल भर के लिए कार में निगाह मारी। ड्राइविंग सीट पर देवराज चौहान मौजूद था। उसे देखते ही चमनलाल गुप्ता सकपका उठा। देवराज चौहान ने हाथ बढ़ाकर कार का दरवाज़ा खोला। वो हड़बड़ा सा चमनलाल गुप्ता जल्दी से भीतर बैठ गया। दरवाज़ा बंद कर लिया। देवराज चौहान ने आगे बढ़ा दी कार। भगवान के लिए अब बस भी करो, चमनलाल गुप्ता सूखे स्वर में कह उठा। तुमने जो जो भी जानना था मैंने बता दिया। मेरे से मिलने जो तुमने बताया है उसके बदले मैं तुम्हें पंद्रह लाख रुपए दिए हैं। देवराज चौहान ने शांत स्वर में कहा। हाँ, उसने गहरी सांस ली। मैंने कब मना किया है, लेकिन समझा करो, तुम जो भी हो ठीक नहीं हो। मैं जानता हूँ उन साढ़े चार अरब के हीरो को पाने के लिए तुम कोई गड़बड़ करोगे, इसलिए मैं नहीं चाहता कि कोई तुम्हें मेरे साथ देखे। और इस बात का वायदा तुम कर ही चुके हो कि किसी भी हालत में अपने इस मामले में मेरा नाम नहीं आने दोगे। फिक्र मत करो, इस बारे में पूरी तरह निश्चित हो जाओ। अब तुम्हें मेरी क्या जरूरत पड़ गई जो छोटी सी बात पूछनी थी। देवराज चौहान कार ड्राइव करता हुआ बोला, पूछो, जल्दी पूछो। साढ़े चार अरब के वे हीरे शोरूम में कहाँ रखे गए हैं? चमनलाल गुप्ता के चेहरे पर जल्लाहट के भाव उभरे। इतनी जल्दी भूल गए? बताया तो था कि तुमने तब बताया था जब हीरे फ्रांस में थे। आने के बाद उनके रखने की जगह किसी वजह से बदली जा सकती है। जगह नहीं बदली गई है, उन्हें वहीं रखा गया है जहाँ के बारे में मैं तुम्हें पहले बता चुका हूँ।
कोई और नई खबर इस मामले में? देवराज चौहान ने पूछा। नहीं, मुझे यहीं उतार दो। केटली एंड केटली का उन हीरो के बारे में क्या प्रोग्राम है? कैसा प्रोग्राम? कब तक उन हीरो को शोरूम में रखा जाएगा? केटली के मालिक उनका क्या करेंगे? इस बारे में कोई पक्की खबर नहीं है मेरे पास। चमनलाल गुप्ता ने बेचैनी से कहा, हर बड़े शहर में केटली एंड केटली के शोरूम हैं। मेरे ख्याल से बिक्री के लिए उन हीरो को ज़रूरत के मुताबिक बांटकर दूसरे बड़े शहरों के शोरूम में भेजा जाएगा। इतनी बड़ी कीमत के हीरे एक जगह रखना ठीक नहीं। ये बात तो केटली एंड केटली वाले भी जानते हैं। देवराज चौहान ने कुछ न कहा। अब उतार भी दो मुझे। देवराज चौहान ने सड़क के किनारे कार रोक दी। चमनलाल गुप्ता कार का दरवाज़ा खोलकर नीचे उतरता हुआ बोला, भगवान के लिए अब मुझे पहचानना बंद कर दो। कल को तुमने कुछ किया और मेरा तुम्हारा मेलजोल खुल गया तो फिर मेरा भगवान ही मालिक है। कहने के साथ ही उसने बाहर से दरवाज़ा बंद किया। देवराज चौहान ने बिना कुछ कहे कार आगे बढ़ा दी। बुरी नज़र वाले तू मेरे साला। मेटाडोर टेंपो के पीछे मोटे मोटे अक्षरों पे ये लिखा हुआ था और टेंपो मध्यम सी रफ्तार से सड़क पर आगे बढ़ रहा था। टेंपो का मालिक था तीस वर्षीय अमृतपाल और क्लीनर के तौर पर बीस बाईस वर्षीय बुझे सिंह हमेशा टेंपो के साथ चिपका रहता था। इस वक्त टेंपो खाली था। अमृतलाल उसे चला रहा था और साथ में बैठा था टेंपो का क्लीनर बुझे सिंह, जिसने पायजामा और ऊपर कमीज डाल रखी थी। उस्ताद जी, एकाएक बुझे सिंह कह उठा, बोल बोल। उस्ताद जी, मैं भी टेंपो खरीदूंगा, बुझे सिंह ने कहा। ओ तू हर वक्त बुझिया गला ही क्यों करता है? अमृतलाल ने मुंह बनाया। क्यों कि गलत कहा मैंने? तेरा प्यो है? नहीं, वो तो मर गया, अपने पीछे जमीन जायदाद छोड़ के गया है। छोड़ के गया? उसकी आखिरी रस्में पूरी करने के लिए पैसा उधार लेना पड़ा मुझे। बुझे सिंह ने गहरी सांस ली। फिर तू टेम्पो डालेगा के पेट वास्ते दो रोटी दा जुगाड़ करेगा? यही तो मुसीबत वे, पेट न होता तो मैं पैसे बचा बचा कर टेम्पो खरीद लेता। बुझे सिंह ने मुंह लटका कर कहा, उस्ताद जी तुसी कैसे टेम्पो खरीदा? कोई दिक्कत नहीं आई? अमृतलाल बोला, मेरा प्यो मरा फूक फाक के घर आया। रोकड़ा तो कुछ नहीं छोड़ा बाप ने, लेकिन टेंपो खरीदने का सामान छोड़ गया वो। सोना छोड़ गया होगा वो, बुझे सिंह ने जल्दी से कहा। नहीं, सोना कहाँ था घर में, चांदी होगी उस्ताद जी। नहीं वे, वो जमीन थी जिस पर वो हल चलाता करता था। मैं ठहरा ड्राइवर, मेरा हल से क्या वास्ता। ट्रक रेलगाड़ी होती तो मैं सोचता भी। मैंने फौरन जमीन बेची और टेंपो खड़ा कर लिया। वाह उस्ताद जी वाह, तबई किस्मत तो बहुत बढ़िया है। बस जो है तेरे सामने ही है। महीने दो महीने में अब जब भी वक्त मिलता है गांव के मकान का फेरा लगा आता हूँ। एक दो रातें वहाँ बिता लेता हूँ। अमृतलाल ने लापरवाही से कहा, उस्ताद जी, तबाड़ा गांव का मकान मुझे बहुत अच्छा लगता है। कितना खुला है। दो बार मैं वहाँ गया था, बहुत अच्छा लगा। खेतानू वेख के मन खुश हो जाता है। अमृतलाल ने मोड़ काटा, उस्ताद जी एक बात बोलूं? बुझे सिंह एकाएक दांत दिखाकर मुस्कुराया, शादी कर लो। शादी? हाँ उस्ताद जी, मेरी मानो तो कर लो, उम्र भी तो हो गई वे। ओ, शादी वास्ते लड़की ढूंढनी पड़ेगी, यहाँ वक्त का है कि? अमृतलाल ने कहना चाहा। ओ कुड़ी दी फिक्र न करो, उसका इंतजाम मैं गारंटी से कर दूंगा। वो कैसे? मेरी बहन है, मेरे को भी उसकी शादी करनी वे और आपको ब्याह वास्ते कुड़ी चाहिए वे, दोनों काम नाल नाल हो जाएंगे। तुसी भी सुखी, मैं भी खुश। आप दोनों गांव वाले मकान में रहना, तब तक मैं टेम्पो चलाना सीख लूँगा। मैं कमाऊंगा और तुसी दोनों बैठ के खाना। अमृतलाल ने बुझे सिंह को घूरा, फिर सामने देखने लगा। कोई और बेवकूफ़ नहीं मिला जो मुझे बेवकूफ़ समझता है? अमृतलाल ने तीखे स्वर में बोला, का गलती हो गई उस्ताद जी? अपनी बहन का तू शादी के नाम पर मेरे खूंटे से बांध रहा है, ऊपर से अपना खूंटा भी उखाड़ कर मेरे घर लगाना चाहता है तू। मेरे को कमा के खिलाएगा, मतलब कि तेरी और तेरी बहन दी सारी उम्र की रोटी पानी का ठेका मैं ले लूं। उस्ताद मेरे को बोलता है और बनता मेरा उस्ताद है। आपने गलत समझावे तुसी, मेरी बहन से ब्याह करो, मैं ये शहर छोड़कर दूसरे शहर में नौकरी कर लूँगा। मैं तो आपको सुख देने की सोच। फालतू बात मत कर, अमृतलाल ने सख्त लहजे में कहा, नहीं करना, मैं तो अपनी बहन की शादी आपसे करने की सोच, मुझे नहीं करनी, समझा क्या? ठीक वे उस्ताद जी, आपके जवाब से बुझे सिंह का मन बुझ गया, उसका मुँह लटक गया। बीड़ी दे, सिगरेट दूँ? बुझे सिंह जल्दी से बोला, तीन दिन पहले पैकेट खरीदा, बीड़ी बोला है तेरे को। आपकी मर्जी उस्ताद जी, कहकर बुझे सिंह ने बीड़ी सुलगाई और अमृतलाल को थमा दी। अमृतलाल ने बीड़ी का कश लिया। उस्ताद जी, बुझे सिंह ने जल्दी से कहा, ब्याह बेशक न करना, लेकिन सुनने में क्या जाता है, मेरी बहन को खाना बनाना, सफाई करना, कपड़े धोना और चुप हो गया। बुझे सिंह ने होठ बंद कर लिए। अगर तू इसी तरह मुझे तंग करता रहा तो मैं दूसरा क्लीनर रख दूंगा। ऐसा न करना उस्ताद जी, मैं और मेरी बहन भूखे मर जाएंगे। छोड़ो ब्याह, छोड़ो ब्याह जैसी बेकार की बातें। बुझे सिंह जल्दी से बात को संभालता हुआ कह उठा, मुझे माधुरी दीक्षित बहुत अच्छी लगती है, तू टेम्पो कभी नहीं खरीद सकता। क्यों उस्ताद जी? क्योंकि तेरे को पुराने मॉडल अच्छे लगते हैं। माधुरी दीक्षित में और बीस साल पुराने टेम्पो के मॉडल में कोई फर्क नहीं। कोई फर्क नहीं उस्ताद जी, मानता हूँ। और सुन, मॉडल कौन सा है वो बाद में देखते हैं, पहले इंजन देखते हैं कि कितना दम है। सीधा मॉडल देखकर टेम्पो का सौदा नहीं कर लेते। समझ गया उस्ताद जी। क्या समझ गया? मुंह बंद ही रहे तो अच्छा है, परंतु मैं सब समझ गया, आपका ही तो चेला हूँ। अमृतलाल ने सड़क के किनारे टेम्पो रोका, इंजन बंद किया। यह होलसेल का भीड़ भाड़ वाला बाजार था। टेम्पो ठेले लोग हर तरह भीड़ थी। तेज शोर कानों में पड़ रहा था। ये क्या उस्ताद जी? सड़क पार करके वो सामने लाले के पास जा, बोल, अमृता टेम्पो लाया है, सामान ले जाना है कहीं। वो लाला? बुझे सिंह ने मुंह बनाया, जो हर बार दस बीस रुपए कम ही देता है और कभी चाय नहीं पिलाता। अमृतलाल ने तीखी नज़रों से उसे घूरा, तेरे को तनख्वाह लेनी है कि नहीं? क्या नहीं लेनी, बहुत ज़रूरत है। तो जा लाले से पूछ, अगर उसके पास भेजने को माल न हो तो आगे जाकर बाकी के अपने जो पाँच सात लाले हैं उनसे पूछ लेना। कहकर अमृतलाल ने बीड़ी का कश लगाया। जल्दी आना, यह जगह नो पार्किंग है, कहीं सौ पचास ने ठुकवा दियो। अभी वापस आया। कहने के साथ ही बुझे सिंह दरवाज़ा खोलकर मेटाडोर टेम्पो से उतर गया। चौथे मिनट ही बुझे सिंह की वापसी हुई।
उस्ताद जी, काम बन गया वे। वो तीसरा वाला लाला बोलदा वे, फटाफट टेंपो विच माल ला दो। कहाँ ले जाना है माल? रामपुर। चार घंटों विच रामपुर। चार घंटे आराम करके सुबह वापस। क्यों उस्ताद जी? पहले माल लेकर रामपुर तो पहुँचो, वापसी भी देख लेंगे। कहने के साथ ही अमृतलाल ने टेंपो स्टार्ट किया। वो बुझे सिंह फौरन अंदर बैठ गया। वो आगे वाला कट से मोड़ है। चुप रह, मेरे को नहीं पता क्या लाले के गोदाम का रास्ता? अमृतलाल ने मुंह बनाया। मैं तो यूं ही बता रहा था उस्ताद जी। देवराज चौहान ने जगमोहन, सोहनलाल और भटनागर पर निगाह मारी। सबके चेहरों पर गंभीरता थी। वे इस वक्त भटनागर के फ्लैट पर ही थे। आखिर दो मिनट की चुप्पी के पश्चात देवराज चौहान कह उठा, केटली एंड केटली के यहाँ से साढ़े चार अरब रुपए के हीरे कैसे निकालने हैं, यह बताने जा रहा हूँ। पहले मैं पूरी तरह वहाँ के सुरक्षा के इंतजामों के बारे में बताऊंगा। उसके बाद बताऊंगा कि कैसे हम उन हमें उन हीरो तक पहुंचना है। पल भर रुककर देवराज चौहान ने पुनः कहा, लेकिन एक बात हम सबको अपने मस्तिष्क में बिठा लेनी है कि केटली एंड केटली ज्वेलर्स के शोरूम में प्रवेश करना और माल बाहर लाना आसान काम नहीं है। फिर भी हम कामयाब होने की चेष्टा करेंगे। जगमोहन ने बेचैनी से पहलू बदला। सोहनलाल ने गोली वाली सिगरेट सुलगा ली। भटनागर गंभीर स्वर में कह उठा, तुमने यह सोच लिया है कि कैसे सुरक्षा इंतजामों को तोड़कर भीतर प्रवेश करना है? हाँ, देवराज चौहान ने भटनागर को देखा। सोच लिया है, लेकिन सोचने और करने में बहुत फर्क है। काम के दौरान कई बार ऐसा कुछ हो जाता है कि सोची हुई हर बात बेकार हो जाती है। मैं समझता हूँ, भटनागर ने सिर हिलाकर धीमे स्वर में कहा, मैंने भी कई डकैतियाँ डाली हैं। देवराज चौहान ने चेहरे पर गंभीरता और सोच के भाव समेटे कहना शुरू किया, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि केटली एंड केटली का शोरूम भरी पूरी मार्केट में है, जहां दिन में पैर रखने की जगह नहीं मिलती, इतनी भीड़ रहती है उस मार्केट में और रात के ग्यारह बारह बजे तक उस मार्केट में चहल पहल रहती है। यूं तो दुकानें नौ बजे तक बंद हो जाती है, परंतु मार्केट में पान वालों की दुकानें, स्वीट शॉप और रेस्टोरेंट वगैरह रात के ग्यारह बजे तक खुले रहते हैं। यानी कि एक बजे के करीब जाकर वो मार्केट खामोश होती है और दो चौकीदार डंडा और सीटी बजाते रात भर वहां घूमते और बंद दुकानों के शटर के तालों को चेक करते रहते हैं, कहीं कोई ताला या शटर भूल से खुला तो नहीं रह गया। तीनों की निगाह देवराज चौहान पर थी।
अब हम आते हैं केटली एंड केटली के शोरूम पर, जो कि एक साथ आठ दुकानों की खरीद पर बनाया गया है और पीछे की जगह की जो खरीद पर शोरूम का हिस्सा बना दिया गया है। कुल मिलाकर वो शोरूम साढ़े चार सौ गज में बना है, जबकि वहाँ एक जगह की कीमत लाख रुपए से ज़्यादा है। सामान्य अवस्था में दिन में केटली एंड केटली शोरूम के बाहर दो गनमैन खड़े होते हैं और सतर्क रहते हैं। शोरूम के भीतर दिन भर एक गनमैन एक खास काउंटर के पीछे मौजूद रहता है, ताकि किसी भी तरह की गड़बड़ होने पर मामले को संभाल सके। इसके साथ ही वहाँ आठ वीडियो कैमरे दिन और रात 24 घंटे चालू रहते हैं। दिन में ऑटोमेटिक वीडियो कैमरे आने वाले ग्राहकों, कर्मचारियों यानी कि शोरूम की सारी हलचल को अपने पास कैद करता है और रात को शोरूम के भीतर कुछ होता है तो कैमरे उसकी तस्वीर हलचल भी अपने कमरे में कैद कर लेते हैं। यही इंतजाम है, सोहनलाल बोला। सुनते रहो, देवराज चौहान ने सिर हिलाया। रात के वक्त शोरूम बंद करते वक्त अलार्म स्विच ऑन कर दिया जाता है, यानी कि शोरूम बंद होने के बाद अगर वहां के तालों को कोई बिना असल चाबी के खोलने की चेष्टा करेगा तो अलार्म बज उठेगा। एक स्पीकर जो शोरूम के भीतर है वह जोर से बजेगा और इसके साथ ही 500 गज दूरी पर चौराहे पर बीट बॉक्स है, दूसरा स्पीकर वहां मौजूद है, वहां अलार्म बजेगा। बीट बॉक्स में तीन पुलिस वाले सारी रात मौजूद रहते हैं, यानी कि उस स्थिति में शोरूम में प्रवेश करने वाला असफल रहेगा। अलार्म की तेज आवाज़ गूंजने पर उसे फौरन वहां से निकल जाना पड़ेगा, नहीं तो पकड़ा जाएगा। चाबी से खोलने की चेष्टा करे तो अलार्म बज उठेगा। एक स्पीकर तो शोरूम के भीतर है, वो जोरों से बजेगा और इसके साथ ही 500 गज दूरी पर चौराहे पर बीट बॉक्स है, दूसरा स्पीकर वहां मौजूद है, वहां अलार्म बजेगा। उस बीट बॉक्स में तीन पुलिस वाले सारी रात मौजूद रहते हैं, यानी कि उस स्थिति में शोरूम में प्रवेश करने वाला असफल रहेगा। अलार्म की तेज आवाज़ गूंजने पर उसे फौरन वहां से निकल जाना पड़ेगा, नहीं तो पकड़ा जाएगा। देवराज चौहान पल भर के लिए ठिठका। किसी ने कुछ नहीं कहा। नजरें देवराज चौहान पर थी। उसके साथ ही रात को दो गनमैन शोरूम के बंद दरवाजे के शटर के बाहर स्टूलों पर मौजूद होते हैं, यानी कि उनसे निपटने के बाद ही शोरूम के तालों को खोलने की चेष्टा की जा सकती है, जो कि इतना आसान नहीं है। चौकीदार भी वहां यदा कदा आते जाते रहते हैं और वे दोनों गनमैन पूरी रात ठीक तरह अपनी ड्यूटी देते हैं, पाँच मिनट की भी नींद नहीं लेते। तुमने ये बात चेक की है? भटनागर बोला।
हाँ, कई बार। बीते आठ दिनों से मैं यही करता आ रहा हूँ। देवराज चौहान ने उसे देखा। भटनागर सिर हिलाकर रह गया। ये इंतजाम तो कैटली एंड कैटली के सामान्य अवस्था में कर रखे हैं।
चूंकि अब साढ़े चार करोड़ के हीरे शोरूम में मौजूद हैं तो ऐसे में उसने कुछ और इंतजाम किए हैं। देवराज चौहान ने तीनों पर निगाह मारी। आज रात में शोरूम के बाहर दो की उपेक्षा चार गनमैन मौजूद होंगे और एक गनमैन रात को शोरूम के भीतर रहेगा। यानी कि अपनी तरफ से कैटली एंड कैटली ने पक्का इंतजाम किया है। एक गनमैन शोरूम के भीतर। जगमोहन ने बेचैनी से पहलू बदला। हाँ, ये तो झंझट वाला काम हो गया, जगमोहन ने उखड़े स्वर में कहा। किसी तरह शोरूम के भीतर प्रवेश कर भी गए तो भीतर वाला गनमैन हमारे काम को असफल बना देगा। बाहर वालों की उपेक्षा भीतर वाले से हमें ज़्यादा खतरा होगा। देवराज चौहान मुस्कुराया। जगमोहन गहरी सांस लेकर रह गया। तीनों की नज़रें देवराज चौहान पर ही थी। अब बात आती है कि उन हीरो को कहाँ रखा गया है। देवराज चौहान कह उठा, हीरे उस शोरूम में नहीं है जहाँ कस्टमर खरीदारी के लिए आते हैं या जहाँ रात भर गनमैन मौजूद रहता है। तो कहाँ है? जगमोहन के होठों से निकला, शोरूम के बेसमेंट में। नीचे जाने वालों के लिए सीढ़ियाँ उसी शोरूम के एक कोने में है जहाँ मजबूत दरवाज़ा लगा रहता है, जो कि दिन में भी बंद रहता है और रात तो बंद रहता ही है। बेसमेंट में कीमती और महंगा सामान रखा जाता है और नीचे जाने वाली सीढ़ियों पर लगे दरवाजे को दिन में भी बहुत ज़रूरत पड़ने पर ही खोला जाता है। दो पल के लिए ठिठक कर देवराज चौहान पुनः कह उठा, बेसमेंट में अन्य जगहों के अलावा एक छोटा सा कमरा है जो कि आर्म्स प्रूफ स्टील की चादरों से बना हुआ है और वो स्टील की चादरें ज़मीन में भी चार फीट तक गई हुई है। वो छः फीट चौड़ा और छः फीट लंबा है, छः फीट ही ऊंचा है और उसकी छत भी स्टील की चादर की है, यानी कि उसे तोड़ा या काटा नहीं जा सकता। पक्का? सोहनलाल कह उठा। हाँ, और उसके दरवाजे पर बेहद मजबूत ऑटोमेटिक लॉक सिस्टम है। देवराज चौहान ने सोहनलाल को देखा, जिसके बारे में मुझे बताया गया है कि उसे खोल पाना संभव नहीं। देखी जाएगी, सोहनलाल होठ सिकोड़कर सिर हिलाकर कह उठा। देवराज चौहान ने सिगरेट सुलगाकर कश लिया। ये है वहाँ का इंतजाम, सुरक्षा व्यवस्था केटली एंड केटली की, देवराज चौहान बोला।
जगमोहन फ़ौरन सिर हिलाकर कह उठा, मुझे तो काम बनता नहीं लगता। क्यों? सोहनलाल ने उसे देखा। सबसे पहली बात तो ये है कि ये काम हम दिन में नहीं कर सकते, क्योंकि दिन में शोरूम का सारा स्टाफ भीतर होता है। बाहर दो और एक गनमैन भीतर होता है और वो हीरे बेसमेंट में है, स्टील के छोटे से कमरे में है, जहाँ तक पहुँचना और वहाँ का लॉक खोलना, यानी कि दिन में हमारे पास इतना वक्त हो ही नहीं सकता कि ये सब काम ठीक ठाक ढंग से किया जा सके। सोहनलाल के चेहरे पर सोच के भाव नजर आ रहे थे। अब रही बात रात की, तो रात में बाहर गनमैन मौजूद है। ऊपर से बिना चाबी के शोरूम को खोलने की चेष्टा की जाए तो अलार्म बजने लगता है। तीसरी बात यह है कि रात को भी बंद शोरूम के भीतर गनमैन मौजूद रहता है, यानी कि खून खराबा करने के अलावा कुछ नहीं हो सकता। जगमोहन ने स्पष्ट शब्दों में कहा, केटली एंड केटली बेवकूफ़ तो है नहीं जो उसने साढ़े चार अरब की कीमत के हीरे वहाँ रख छोड़े हैं। ये कदम सोच समझकर ही उठाया होगा। जगमोहन शायद ठीक कहता है, भटनागर ने धीमे स्वर में कहा। सोहनलाल कह उठा, वहाँ के ताले भी आसानी से खुलने वाले नहीं होंगे। उनके लिए भी मुनासिब वक्त चाहिए और वो मुनासिब वक्त आधे घंटे का भी हो सकता है और छह आठ घंटों का भी। देवराज चौहान खामोशी से सिगरेट के कश ले रहा था। उसे खामोश पाकर भटनागर कह उठा, तुमने कुछ सोचा कि कैसे ठीक ठाक ढंग से भीतर चला जा सकता है? बताना तो जरा। देवराज चौहान ने भटनागर को देखा। जगमोहन और सोहनलाल की नज़रें भी देवराज चौहान पर जा टिकी। तुमने कोई रास्ता सोचा है? सोहनलाल ने पूछा। डकैतियाँ तो मैंने भी की हैं, भटनागर कह उठा, लेकिन ऐसी सख्त डकैती के बारे में तो मैंने कभी सोचा भी नहीं। तो फिर समझो कि आज तक तुमने एक भी डकैती नहीं की, जगमोहन कह उठा। असल डकैती भटनागर ऐसी ही होती है कि जहाँ पहुँचने का रास्ता न हो और जुगाड़ बिड़ाकर रास्ता बनाकर माल साफ किया जा सके। भटनागर गहरी सांस लेकर रह गया। जगमोहन ने देवराज चौहान से कहा, मुझे नहीं लगता कि इस बार हमें कामयाबी मिल सकेगी। देवराज चौहान मुस्कुराया, सिगरेट एस्ट्रे में मसली। कोशिश करने में क्या हर्ज है? केटली एंड केटली के बेसमेंट में कैसे पहुंचेंगे? जगमोहन के होंठ सिकुड़े।
देवराज चौहान सिर हिलाकर कह उठा, केटली एंड केटली ने अपने शोरूम में हीरो की सुरक्षा के जो इंतजाम कर रखे हैं, उन इंतजामों को छेड़े बिना हमें उन हीरो तक पहुंचना है। ये कैसे हो सकता है? जगमोहन के होठों से निकला। असंभव, भटनागर बोला। सोहनलाल की नजरें देवराज चौहान पर थी। हमने केटली एंड केटली का शोरूम नहीं लूटना, बल्कि बेसमेंट में मौजूद हीरो तक पहुंचना है। ऐसे में जरूरी तो नहीं है कि शोरूम से गुजर कर ही बेसमेंट में पहुंचा जाए, देवराज चौहान ने कहा। केटली एंड केटली के बेसमेंट के पीछे जो दीवार है, उस दीवार के साथ अंडरग्राउंड नाले का पाइप जा रहा है, जो कि तब बिछाया गया था जब वो इलाका खाली होता था। करीब तीस पैंतीस बरस पहले उस पाइप में से कभी गंदा पानी गुजरता था, लेकिन भीड़भाड़ बढ़ने की वजह से कारपोरेशन को पानी की निकासी के लिए दूसरा रास्ता बनाना पड़ा। वह पंद्रह साल पहले की बात है। दूसरे रास्ते की वजह से पहले बनाया हुआ अंडरग्राउंड नाला बंद करना पड़ा, यानी कि वो इस्तेमाल के काबिल नहीं रहा। अब वो सूखा पड़ा है, बेकार पड़ा है। लोग भूल चुके हैं उस नाले को, जो कि करीब पाँच फीट के व्यास का है। तीनों की निगाह आपस में मिली। तुम्हें कैसे पता चला उस सूखे नाले के बारे में? भटनागर ने पूछा। कारपोरेशन से केटली एंड केटली के इंतजामों को जानने के बाद मुझे लगा कि हीरो तक पहुंचना असंभव सा हो रहा है, तो तब मेरा ध्यान जमीन के नीचे बिछने वाले नालों की तरफ गया था कि हो सकता है कोई बड़ा पाइप बेसमेंट के करीब से गुजर रहा हो। कॉरपोरेशन के ऑफिस में मौजूद एक आदमी को पैसे देकर उस इलाके के नीचे बिछने वाले नालों की फाइल और नक्शे निकलवाए तो इत्तेफाक से वो आदमी उस नक्शे को ले आया था जो पहले वाला था। तब पता चला कि बेसमेंट के साथ होता हुआ पाँच फीट व्यास का नाले का पाइप निकल रहा है, जो कि पंद्रह सालों से इस्तेमाल में नहीं है। उसने प्रवेश करने का रास्ता उस नक्शे में था, वो सब मैंने नोट कर लिया। भटनागर के होठ से हंसी निकल गई, खुशी से भरी हंसी। जगमोहन की आंखों में तीव्र चमक नजर आने लगी। सोहनलाल ने सिर हिलाते हुए गोली वाली सिगरेट सुलगाई। अंडरग्राउंड नाले का वो सूखा पाइप हमें हीरो तक पहुंचाएगा, जगमोहन कह उठा। हाँ, देवराज चौहान ने सिर हिलाया। वो नाला पंद्रह सालों से बंद है, सोहनलाल कह उठा। उसमें जहरीली गैस भी हो सकती है।
ये देखना पड़ेगा। ऑक्सीजन सिलेंडर और फेस मास्क लेकर नाले में जाकर चेक करना पड़ेगा। वैसे भी जब हम अपना काम करने के लिए उस नाले में प्रवेश करेंगे तो तब भी ऑक्सीजन सिलेंडर का हमें इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि सांस लेने के लिए वहाँ ऑक्सीजन नहीं मिलेगी। ये बात तो है, भटनागर ने सिर हिलाया। मतलब कि? जगमोहन बोला, नाले का वो पाइप और बेसमेंट की दीवार तोड़कर हम भीतर प्रवेश कर सकेंगे। हाँ, लेकिन इस बात का अंदाज़ा हमें कैसे होगा कि नाले में कितना रास्ता तय करके कहाँ से हमें तोड़फोड़ शुरू करनी है। ये भी तो हो सकता है कि हम कहीं गलत जगह रास्ता बनाना शुरू कर दें। जगमोहन ने कहा, आज रात इस बात को चेक कर लिया जाएगा। देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा, वो कैसे? जहाँ से उस नाले में प्रवेश करने का रास्ता है वहाँ से केटली एंड केटली के शोरूम का रास्ता नापा जाएगा। अगर नाले का पाइप कहीं से मुड़ता हुआ जाता है तो उस मोड़ की लंबाई को जमा या घटा जाएगा। ये काम मैं और सोहनलाल करेंगे, देवराज चौहान ने कहा। सोहनलाल ने सहमति से सिर हिलाया। ऑक्सीजन सिलेंडर और फेस मास्क का इंतजाम हो जाएगा? देवराज चौहान ने पूछा। हो जाएगा, सोहनलाल ने सिर हिलाया। नाले में से रास्ता बनाने के लिए वो पावर वाले कटर की जरूरत पड़ेगी। भटनागर बोला, अगर रास्ता बनाने के लिए तोड़ा तोड़ी की तो शोर बाहर तक पहुंच सकता है। हाँ, कटर का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। कटर चलाने के लिए करंट के लिए साथ में बैटरी भी ले जानी पड़ेगी कि कटर चलाया जा सके। ये सारे इंतजाम कल दिन में तुम करोगे भटनागर। वो हीरे दो तीन दिन के भीतर उस शोरूम से केटली एंड केटली के अन्य शोरूम में पहुंच जाएंगे, जो कि दूसरे बड़े शहरों में है। इसलिए कल रात ही हमें इस काम को कर देना है। भटनागर ने सहमति से सिर हिलाया। इसका मतलब? जगमोहन जल्दी से कह उठा, कल साढ़े चार अरब के हीरे हमारे पास। अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। देवराज चौहान उठता हुआ बोला, चलो सोहनलाल, रात भर हमें व्यस्त रहना है। नाले के पूरे रास्तों को चेक करना है और ये भी तय करना है कि नाले के किस हिस्से के पीछे केटली एंड केटली शोरूम का बेसमेंट है और अभी ऑक्सीजन सिलेंडर का भी इंतजाम करना है। सोहनलाल उठ खड़ा हुआ, मैं साथ चलता हूँ। जगमोहन भी उठा। नहीं, रात के वक्त तीन का एक साथ होना ज़्यादा शक पैदा करेगा। मैं नहीं चाहता कि काम शुरू होने से पहले ही किसी तरह की गड़बड़ हो। काम खत्म करके मैं बंगले पर ही पहुंचूंगा। ठीक है, फिर मैं बंगले पर ही जाता हूँ। नाले में प्रवेश करने के लिए गटर का ढक्कन कहाँ है? भटनागर ने पूछा। पुलिस स्टेशन की दीवार के पास, देवराज चौहान मुस्कुराया। क्या? भटनागर हड़बड़ा उठा।
जगमोहन ने रूखे होठों पर जीभ फेरी। सोहनलाल गहरी सांस लेकर रह गया। मतलब कि अगर हम अपने काम में सफल हो जाते हैं तो साढ़े चार अरब के हीरे लेकर पुलिस स्टेशन के पास से ही बाहर निकलेंगे। भटनागर ने अविश्वास भरे स्वर में कहा। हाँ, नई मुसीबत, जगमोहन बड़बड़ा उठा। सोहनलाल ने गोली वाली नई सिगरेट सुलगाई। लेकिन हमें ऑक्सीजन सिलेंडर, कटर जैसा सामान लेकर वहाँ से भीतर कैसे प्रवेश करेंगे? पास ही पुलिस स्टेशन है, किसी की नज़र पड़ सकती है। सोहनलाल बोला। हम कोशिश करेंगे कि किसी की नज़र न पड़े, देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा। इसके लिए भी कोई न कोई रास्ता तो निकालना ही पड़ेगा। अभी हमारे पास वक्त है, आज की रात और कल का दिन भी। रात के ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे का वक्त हो रहा था। देवराज चौहान और सोहनलाल ऑक्सीजन का सिलेंडर लेकर जब पुलिस स्टेशन के पास पहुँचे, सिलेंडर और अन्य सामान को कुछ देर अंधेरे में ही रखकर वे वहाँ पहले आसपास नजरें मारने आए थे। पुलिस स्टेशन से कुछ पहले ही वे दोनों ठिठके। चलती सड़क पर पुलिस स्टेशन था। वाहन आ जा रहे थे। सड़क के किनारे ही पुलिस स्टेशन का प्रवेश द्वार था। भीतर प्रवेश करते ही दोनों तरफ बाग जैसी जगह बना रखी थी और बीच में दस फीट चौड़ा रास्ता था जो आगे जाकर पुलिस स्टेशन बना हुआ था। उसकी दीवार से एहसास हो रहा था कि वो पचास बरस से भी पहले का बना हुआ है। पुलिस वाले अथवा अन्य लोग भीतर बाहर निकलते कभी कभार नजर आ जाते थे। मैनहोल कहाँ है? सोहनलाल ने आसपास नजर मारने के बाद कहा। आओ। दोनों आगे बढ़े। पुलिस स्टेशन की चार दीवारी के गेट से सौ गज पहले दीवार के साथ ही देवराज चौहान ठिठका और आसपास देखता हुआ शांत स्वर में बोला, नीचे देखो। सोहनलाल ने फौरन नीचे देखा। वहाँ अंधेरा था। सड़क पर मौजूद स्ट्रीट लाइट की रोशनी मध्यम सी वहाँ तक जा रही थी।